सच्चे दोस्त हमें कभी गिरने नहीं देते, न किसी की नज़रों में और न किसी के कदमों में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Prem P Pandey है। आज मैं एक बेहतरीन Motivational Story के साथ आया हूँ, जिसमें आज हम जानेंगे कि जहाँ सच्ची मित्रता हो वहाँ संदेह का स्थान नहीं होता। चलिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए और इस स्टोरी को देखते हैं और सुनते हैं। एक फकीर बहुत दिनों से बादशाह के साथ रहा करता था, इसीलिए बादशाह का बहुत लगाव हो गया और फकीर को वो अपना सच्चा मित्र मानने लगे, क्योंकि फकीर बादशाह को सही सलाह और शिक्षा दिया करता था, जिसकी वजह से बादशाह को कई बार मुसीबतों और अन्य राज्यों में विजय मिली। प्रेम भी इतना कि बादशाह रात को भी उसे अपने कमरे में सुलाता, कोई भी काम होता दोनों साथ साथ ही करते। एक दिन दोनों शिकार खेलने गए और रास्ता भटक गए। भूखे प्यासे एक पेड़ के नीचे पहुंचे। पेड़ पर एक ही फल लगा था। बादशाह ने घोड़े पर चढ़कर फल को अपने हाथ से तोड़ा। बादशाह ने फल के छह टुकड़े किए और अपनी आदत के मुताबिक पहला टुकड़ा फकीर को दिया। फकीर ने टुकड़ा खाया और बोला, बहुत स्वादिष्ट, ऐसा फल कभी नहीं खाया। एक टुकड़ा और दे दे। दूसरा टुकड़ा भी फकीर को मिल गया। फकीर ने एक टुकड़ा और बादशाह से मांग लिया। इसी तरह फकीर ने पांच टुकड़े मांग कर खा लिए। जब फकीर ने आखिरी टुकड़ा मांगा तो बादशाह ने कहा, यह सीमा से बाहर है, आखिर मैं भी तो भूखा हूं। मेरा तुम पर प्रेम है, पर तुम मुझसे प्रेम नहीं करते। और सम्राट ने फल का टुकड़ा मुंह में रख लिया। मुंह में रखते ही राजा ने उसे थूक दिया, क्योंकि वह कड़वा था। राजा बोला, तुम पागल तो नहीं, इतना कड़वा फल कैसे खा गए? उस फकीर का उत्तर था कि जिन हाथों से बहुत मीठे फल खाने को मिले, एक कड़वे फल की शिकायत कैसे करूं? सब टुकड़े इसीलिए लेता गया ताकि आपको पता न चले। दोस्तों, जहां सच्ची मित्रता हो वहां संदेह नहीं होना चाहिए। इस कहानी से सीख मिल रही है। और आगे देखते हैं कि जीवन में सच्चे मित्र का होना आवश्यक होता है। अच्छे मित्र हमेशा सुख दुख में काम देते हैं। मित्रता में अमीरी और गरीबी का कोई भेद नहीं होना चाहिए। हर व्यक्ति को इस पवित्र मित्रता से सीख लेनी चाहिए। लेकिन आज के समय में लोग मित्रता हैसियत देखकर करते हैं, जबकि मित्रता हैसियत देखकर नहीं, दिल से की जानी चाहिए।
सच्चे मित्र की पहचान विपत्ति के समय ही होती है। जो विपत्ति में आपका साथ दे, वही सच्चा मित्र है। जो मित्र आपकी खुशी में शामिल हो, होता है और दुख आने पर आपसे दूर हो जाता है, वह आपका सच्चा मित्र नहीं है। दोस्तों, इस स्टोरी के बाद मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि मित्र बनाइए, अच्छे मित्र बनाइए, अच्छे मित्र बनेंगे तो आप अच्छे रास्ते पर भी चलेंगे और अच्छा आपको सलाह भी देंगे, दिशा भी दिखाएँगे और गलत मित्र होंगे तो आपका संगत भी गलत होगी तो आप अपनी गलत रास्ते भी चुन सकते हैं। तो इसी अगली कहानी तक के लिए मैं यही कहूँगा, छोटों से मिले प्यार और बड़ों से मिले आशीर्वाद और भगवान के सहारे के साथ काम तो सभी करते हैं, पर काम करो कुछ ऐसा कि उदाहरण बन जाए। स्टोरी अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए, अपने इस मित्रों में शेयर कीजिए और कोई कमेंट्स हो तो कमेंट्स में लिखिए। प्रेस बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए नए नए नोटिफिकेशन के लिए। धन्यवाद।